असलाम अलेकम डियर स्टूरेंट्स मैं हैं डॉक्टर हाफिद इंफीक ते मैं तर्म आपने यूट्यूब चैनल ते पुशाम नहींद के देंदे लिसन टू पंजाबी एंड स्पीक इंगलिश ते एक नमे लेक्चर देलाल अज फेर में तरिक दमच हाजर रहां ते आओ लिसन टू पंजाबी एंड स्पीक इंगलिश यानी पंजाबी सुनो ते अंग्रेजी बोलो सीरीज दा आज असी लेक्चर नमबर 12 यानी सबक नमबर 12 शुरू करांगे ते सब तो पहले ता अनु पता है कि असी चीज़ां दे ना सिखने उनने हैं ते आज जासी चार वर्ण नेव फ्तिंग्स ग्यादिएश नहीं नजल आ रही है हातिन इंगलिश हो देखने हैं इंच आंड हैंहैं आगली पोट्विस प्यांग मिधू मची मेशन करें । इव हईस है फिच एष फिष पेश फिच ने असी एद एक टोल दी तस्वीर है ते टोल नूँ इंगलिश कहने ने DRUM D-R-U-M DRUM DRUM एद एक पंची दी या एक परिंदे दी तस्वीर है ते एन नूँ इंगलिश की कहने ने BIRD B-I-R-D BIRD BIRD Next देखव एक किताब है ते किताब ने इंगलिश की कहने ने BOOK B-O-O-K BOOK BOOK एद एक कोई के कैंटी है ते कैंटी ने इंगलिश की कहने ने B-E-L-L B-E-L B-E-L Next पिक्चर देखने है एक आदमी खड़ा है एक मर्द खड़ा है ते एद आद आज जिसम नजर आ रहा है ते जिसम नों इंगलिश की कहने ने B-O-D-Y B-O-D-Y एन नो BODY नहीं कहना जिवह कहने ने के BODY BILDING ते असी English बोह रहे हैं असी पंजाबी दे विच इंगलिश नो नहीं बोलना असी कोशिश करनी है कि बिरिटिश ते अमेरिकन जिस तरह बोल देने बी ओडी बॉडी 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 आधे को यह मुख्तिलिप किसम दे साज पे ने जिनना वसी वजानी है ते बहुत सारे नो कहेंधने बैंड बी ए औंडी बैंड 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 एकस्पिक्चर देखनी है कि आध उसी देखो एक फास्ता दी तस्वीरें बड़ा ही मसूम परिंद है फास्तानु पंजाबी दे विच्छ कोगी कहेंधने थे कुगी नों इंगलिश की कहने हैं डव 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 है देखो या एक जराब है ते जराब ने इंगलिश की कहीदा है सौक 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 अगली तस्वीर बखने हैं ते अगली तस्वीर ते असी नहीं देख रहे हैं वो मुग गई है ते होना सी की करांगे कि आज असी जड़े चार हर्फां वाले लवज सिकेने हैं उना नो तस्वीर तो बगयाद देखने हैं कि किससरा नजरा अंदरे ते नाले असी उना नो पढ़ने हैं उना दा सिंगुलर भी ते उना दा प्लॉरल भी पढ़ांगी यानि वह है ते जमा कला ते एक तो द्यादा एक नो पढ़ने हैं से सबना पहले हैंड ऐी अजारा प्लॉरल है हैं फिश फिश जड़े अंग्रेज ने यह ब्रिटिश अमेरी कने और यह्पिश केंदें ने यह को ज्यादा मचिय हैंविश फिश केंदें उन पहले करके फिश फिश लिखांगे डुम ड्रंस बर्ड बर book books well bells body bodies band bands dove doves sock socks energy tada de 20 any bees wanna see key sikhangay names of months months of the year name of months ta mtlabe mahiniya de naasi sikhnene ya months of the year ke eh iqsaal te vichse kinni mei ni unde ne te o unna de na ki ne te o zara sikhhne sahab to pehla january ase january ni kenna january february february ni february maarch april april ni nui ase kenna ase ano april kenna may june july august nui अगस्त नहीं कहना सी एनुसी ओ कहके नाल गस्त कहना सी और गस्त भी नहीं कहना सी और गस्त सेप्टेंबर ऐसी देखते हो किया थे मैं यह दर ना पीला रंग शो कीता है ते ब्रिटिश की के आर तो पहले अगर कोई वाउल आ जाए तो आर नू पढ़ दे नहीं गाइब कर देने या साइलेंट कर देने खमोश कर देने थे ऐसी यह नू पढ़ांगे सेप्टेंबर नेक्स तो से देखो फिर होई सिचुएशन आगई फिर होई हालत आगई ते उसना दा यह केस है ते नू कवांगे ऑक्टोबर यह थे यह नू पढ़ांगे से नवेंबर और जड़ा आखरी महीना है उन्हों से कांगे डिसेंबर तो ऐसी तो देखो चार जड़े महीने ने आखरी वाले उत्यसी आर्मू नहीं पढ़ना ते दरह तो सी देखो मैं दुबारा पढ़ना है जैनुरी फैबरी मार्च एप्रिल मेय चून जोलाई ओगस्ट सेप्टेंबर ऑक्टोबर नुवेंबर डिसेंबर ते अज दा लेक्चर साड़ा जड़ा उखतम हों दे करीब आज जड़ा सेंटेंस ऑफ दा डे जनी आज जड़ा जुमला जाइधा फिक्रा है उन्हों सी तरह याद कर लेना लेकिन पहले मतलब समझ लेने हैं लिए एक्सरसाइज स्पैलिंग तुसी आदे देख लेना क्योंकि तुसी स्पैलिंग पढ़ लें दिए एक्सरसाइज इ गुड दा मतलब अच्छा या अच्छी फॉर दा मतलब लिये या वास्ते है ले मतलब से एक्सरसाइज इस गुड फॉर हिल्थ या मतलब के वर्जस शेप वास्ते अच्छी चीज है या अच्छी हैuesta अपने जबान ते अपने मूँ ते चड़ालो ते नो बोलते रहो Exercise is good for health Exercise is good for health ते आज़े लेक्चर नो सी अथे ही फिनिश करने है ते फिर तरनल अगले लेक्चर जो मुलागात होगी ते मेरी तरफों, अल्ला हाफिस अगर पसंद आए ते लाइक करो, शेर करो, कोमेंट करो ते मेरे चैनल नो सब्सक्राइब करो बहुत शुक्ति है